जय Hind, welcome to today exam classes. दोस्तों, इस वीडियो में हम जीके के कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो बार बार constable, VDO mains, forest guard, REET second level तथा लैब असिस्टेंट के अंतर्गत हाल ही में कुछ पिछले वर्षों से रिपीट होने वाले क्वेश्चनों को लेके आए हैं दोस्तों, जिसमें बहुत सारे बार बार रिपीट हुए क्वेश्चन हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। अगर आप भी इस कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। तो चलेगा आपके सामने पहला क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता को सबसे पहले किसने देखा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट। सिंधु घाटी सभ्यता को सबसे पहले चार्ल्स मैसन ने देखा था। कब देखा था? सन 1826 में चार्ल्स मैसन ने सिंधु घाटी सभ्यता को देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सिंधु घाटी सभ्यता को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट। सिंधु घाटी सभ्यता के तीन अन्य नाम हड़प्पा सभ्यता, ताम्रयुगीन सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता हैं। आपको बता दें, सेंधवा सभ्यता 25 ईसा पूर्व के अवस्था में प्रकट हुई थी। यहाँ पे व्यवसाय होने के कारण यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता के अन्य तीन नामों से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान में सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल कौन से हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है। सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल है वो कालीबंगा तथा पीलीबंगा दोनों हैं। कालीबंगा तथा पीलीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, उत्तर से दक्षिण सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है। उत्तर से दक्षिण सिंधु सभ्यता का विस्तार है वो मांडा से दैमाबाद है। सिंधु घाटी सभ्यता उत्तर से दक्षिण विस्तार मांडा से दैमाबाद है। अगर आपको पूछ ले पश्चिम से पूर्व तो इसका सही होगा आलमपुर से सूतला गोडेर से हैं। कहाँ से होगा? गोडारपुर से, आलमगीरपुर से, पश्चिम से पूर्व की ओर इसका विस्तार होगा। अगर उत्तर से दक्षिण पूछ ले तो मांडा से दैमाबाद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, स्वतंत्रता के बाद सिंधु घाटी सभ्यता के सर्वाधिक स्थल कहाँ मिले? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट, गुजरात राज्य में मिले हैं। आपको बता दें, सुरकोटड़ा, धोलावीरा तथा लोथल जैसे प्रसिद्ध खुदाई स्थल है वो गुजरात राज्य में मिले हैं। तो इससे अनुमानित है कि सिंधु घाटी सभ्यता का सर्वाधिक स्थल है वो गुजरात राज्य में प्राप्त हुए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, लोथल किस नदी के किनारे स्थित हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, लोथल है वो भोगवा नदी के किनारे स्थित हैं। भोगवा है वो गुजरात के अहमदाबाद जिले के सागरवाला गांव में समीप थालवी तालुका गांव में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, बालाकोट किस नदी के किनारे स्थित हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, बालाकोट है वो बिंदा नदी के किनारे स्थित हैं। बालाकोट है वो वर्तमान में पाकिस्तान के दक्षिणी अरब सागर के किनारे पे मोहनजोदड़ो है वो दक्षिणी पश्चिमी दिशा में स्थित है। यहाँ पे शिप उद्योग के लिए प्रसिद्ध हैं। कौन सा बालाकोट है वो बिंदा नदी के किनारे स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सरस्वती नदी की लंबाई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, सरस्वती लंबी की नदी है उसकी लंबाई है 1600 किलोमीटर थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, आर्यों का मूल स्थान मध्य एशिया किसने बताया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, आर्यों का मूल स्थान मध्य एशिया है वो मैक्स मूलर ने बताया था। दयानंद सरस्वती ने आर्यों का मूल निवास तिब्बत तथा बाल गंगाधर तिलक ने ध्रुव बताया है। किसका स्थान? आर्यों का स्थान बताया है। और मध्य एशिया किसने बताया है? मैक्स मूलर ने बताया है। तीन क्वेश्चन यहाँ से पुटअप हो जाते हैं, ध्यान दीजिएगा, लास्ट तक जरूर बने रहेगा हमारे साथ। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जन के नेता को क्या कहा जाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, जन के नेता को गोप कहा जाता था। और प्राचीन समय में ग्रामीण के मुख्य को ग्रामीण कहा जाता था। ग्राम के मुख्य या गांव के मुख्य को क्या कहा जाता? ग्रामीण कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, सभा व समिति का उल्लेख किससे मिलता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है, ऋग्वेद तथा अथर्ववेद में सभा व समिति का उल्लेख मिलता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कलिंग विजय युद्ध के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित में से किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, बौद्ध धर्म को अशोक महान ने धर्म को अंगीकार कर लिया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, महात्मा बुद्ध का समकालीन कौशल का राजा कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका प्रसेनजीत है वो महात्मा बुद्ध का समकालीन कौशल का राजा था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, 16 महाजनपदों में से कितने महाजनपद गंगा घाटी में स्थित थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है, 10 महाजनपद ऐसे थे जो गंगा घाटी में स्थित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, गुप्त काल में बुद्धि का प्रकाशक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, गुप्त काल में बुद्धि का प्रकाशक है वो उपरिक था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अमर कोश के लेख अमर सिंह किस गुप्त शासक के दरबार में था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, अमर कोश के लेख अमर सिंह है वो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य गुप्त शासक के दरबार में थे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत में जजिया कर सर्वप्रथम किसने लगाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, भारत में जजिया कर है वो सर्वप्रथम मोहम्मद बिन कासिम ने 1712 ईस्वी में लगाया था, जिसमें सेंधवा मुल्तान पर आक्रमण करने पर भारत में जजिया कर सिंध प्रांत से मुहम्मद बिन कासिम ने इस कर को लागू किया था। कब किया था? 1712 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाने से पहले बता दें, अगर इन क्वेश्चनों का पीडीएफ चाहिए दोस्तों तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से इन क्वेश्चनों का आपको पीडीएफ प्राप्त हो जाएगा। चलेगा, अरबों किस नगर को सोने का नगर कहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका अरबों ने मुल्तान नगर को सोने का नगर कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारत में सर्वप्रथम मानजनिक का नेहफ्ता हथियारों का प्रयोग सर्वप्रथम कब किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट, भारत में सर्वप्रथम दो हथियार मांजानिक व नेफ्ता हथियारों का प्रयोग है वो 712 ईस्वी में किया गया था। इस हथियारों का उपयोग है वो मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। किसने किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यूनानी लेखों में मजिस्ट्रेट शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट, अध्यक्ष के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अशोक प्रधानमंत्री का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, अशोक प्रधानमंत्री का नाम है वो राजगुप्त था। बौद्ध ग्रंथों में प्रधानमंत्री राज गुप्ता सुशील बिंदुसार का पुत्र थे अशोक फायदा, जिसके प्रधानमंत्री का नाम था राजगुप्त था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, मेगस्थनीज ने भारत में किसकी पूजा का उल्लेख किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका हेराक्लिस की। मेगस्थनीज ने भारत में हेराक्लिस पूजा नामक का उल्लेख किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अर्थशास्त्र में ब्राह्मणों को मिलने वाली कर मुक्ति भूमि को क्या कहा जाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उस कर भूमि को ब्रह्मदेय कहा जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए is correct. Maurya काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र है वो तक्षशिला था। तक्षशिला है वो गांधार महाजनपद की राजधानी थी। यह माँ वर्तमान में पाकिस्तान के रावलपिंडी जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी is correct. प्राचीन भारत का नेपोलियन है वो कनिष्क राजा को कहा जाता है। इसी के साथ हमारे टॉप जीके क्वेश्चन करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहे। लाइक, शेयर, कमेंट तथा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वंदे मातरम।